नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे। आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे और मैं यही कामना करती हूँ कि आप सभी सदैव व्यस्त रहें और मुस्कुराते रहें। दर्शकों, यदि आपने सपने में सफ़ेद टोपी देखी है तो हम इस वीडियो में आपको इसी सपने का अर्थ साथ ही साथ आपको एक उपाय बताएंगे, जो कि यदि आप यह स्वप्न देखते हैं तो निश्चित रूप से आपको करना ही चाहिए दर्शकों। तो आइए हम बिना समय गंवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दर्शकों, स्वप्न ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सपने में सफ़ेद टोपी देखना एक बेहद ही शुभ संकेत देने वाला स्वप्न माना जाता है। कोई भी व्यक्ति, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष, यदि वो स्वप्न में सफ़ेद टोपी देखता है तो उसके लिए स्वप्न एक बहुत ही अच्छा संकेत देने वाला स्वप्न माना जाता है। इस स्वप्न को देखना इस बात का सूचक होता है कि भविष्य में कुछ अच्छा होने वाला है। साथ ही साथ यदि अगर आप ऐसा स्वप्न देख रहे हैं तो निश्चित रूप से आप बहुत ही भाग्यशाली व्यक्ति हैं। इसमें आपको किसी भी प्रकार का कोई संदेह रखने की आवश्यकता नहीं है। शुभ समाचार के आने, खुशी, लाभ और धन की प्राप्ति होने, उन्नति और समस्याओं के हल होने का यह सपना सूचक है। तो कुल मिला के यदि देखा जाए तो स्वप्न एक बहुत ही अच्छा स्वप्न है और अगर आप ऐसा स्वप्न देख रहे हैं तो निश्चित रूप से आप एक भाग्यशाली व्यक्ति हैं दर्शकों। ठीक है, अब यदि बात की जाए कि आप ऐसे शुभ स्वप्न देखते हैं तो आपको कौन से उपाय करने चाहिए, तो सबसे पहली चीज़ है कि आप इसको, इस सपने को किसी से भी शेयर नहीं करना है, क्योंकि अगर आप इस सपने को किसी से भी शेयर करेंगे, बताएंगे तो इस सपने का जो शुभ परिणाम है वह थोड़ा सा कम हो जाएगा। इसलिए आप कोशिश यही करें कि आप इस सपने को किसी से भी शेयर ना करें, ना ही किसी को बताएं। इस सपने को अपने तक ही सीमित रखें और हो सके तो अपने इष्ट देवता से प्रार्थना करें कि वो आपको आपके सपने का अधिक से अधिक फल प्रदान करें। अब दर्शकों, यदि बात की जाए कि आप यह स्वप्न रात के बारह से दो बजे के बीच में देखते हैं तो सपने का फल आपको तीन महीने के भीतर प्राप्त होगा। यही स्वप्न आप दो से चार बजे के बीच में देखेंगे तो सपने का फल आपको एक महीने के भीतर प्राप्त होगा और यही स्वप्न आप चार से छः बजे के बीच में देखेंगे तो सपने का फल आपको एक हफ्ते के भीतर प्राप्त हो जाएगा। अब यदि बात की जाए कि आप इस स्वप्न को दोपहर या फिर शाम को सोते हुए देखते हैं तो सपने का कोई भी अर्थ नहीं रह जाएगा और यह स्वप्न एक निरर्थक स्वप्न माना जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को नियमित रूप से सब्सक्राइब कर लें दर्शकों। और अगर आप ऐसे स्वप्न देख रहे हैं तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बहुत ही स्वप्न अच्छा है और आपके लिए बेहद ही लाभकारी सिद्ध होने वाला है, तो बिल्कुल भी परेशान ना हो। राधे राधे, आप सभी का मंगल हो, आप सभी सदैव ही हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। भगवान श्री विष्णु की कृपा आपके ऊपर सदैव ही बरसती रहे। राधे राधे।